दोस्तों, अगर आपके angel one ऐप के अंदर लिखा आ रहा है वेब पेज नॉट फाउंड या फिर 403 फॉरबिडन एरर, अगर इस प्रकार की कोई भी समस्या आपके पास आ रही है तो बहुत ही ज़्यादा आसान सा समाधान मैं आपको बताने वाला हूँ। इसके लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल की सेटिंग्स को ओपन करना है। अब यहाँ पे आपको स्क्रॉल डाउन करते जाना है और सबसे नीचे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा ऐप्स का। हमें ऐप्स वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। अब यहाँ पे आपके मोबाइल में जितने भी ऐप्स होंगे वो सारे आ जाएंगे। हमें यहाँ पे सी ऑल के ऊपर क्लिक करेंगे और सारे एप्लीकेशन है वो ओपन हो जाएंगे। हमें यहाँ पे वापस स्क्रॉल डाउन करना है और angel one का एप्लीकेशन फाइंड आउट करना है। उसके बाद में हम उसे सिलेक्ट करेंगे। हर एक मोबाइल में थोड़ा बहुत डिफरेंस हो सकता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमें लिखने को मिल रहा है स्टोरेज एंड कैश, हमें इसी को सिलेक्ट करना है। अब मैं जो आपको स्टेप बता रहा हूँ ये बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। सबसे पहले आपको angel one ऐप में जो भी आपका मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है और जो ईमेल एड्रेस है आपका रजिस्टर्ड है वो दोनों ही साइड में आप पहले लिख लीजिए, क्योंकि अब हम जो चीज़ करने वाले हैं उससे आपका angel one ऐप है वो लॉग आउट हो जाएगा। सबसे पहले हम क्लियर कैश के ऊपर क्लिक करेंगे और अपना कैश है क्लियर करेंगे। अब हमें क्लियर स्टोरेज के ऊपर क्लिक करना है और अपनी स्टोरेज को क्लियर करना है। उसके बाद में हमें वापस बैक आ जाना है और स्क्रॉल डाउन करेंगे अपनी स्क्रीन। सबसे नीचे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा ऐप डिटेल्स, हमें इसी के ऊपर क्लिक करना है। अब हम प्ले स्टोर पे रीडायरेक्ट हो चुके हैं। अगर वहां पे ऐप डिटेल्स का ऑप्शन नहीं मिलता तो आप डायरेक्टली प्ले स्टोर पे भी जाके इस एप्लीकेशन को अनइंस्टॉल कर सकते हैं। अनइंस्टॉल के ऊपर क्लिक करेंगे और ऐप को अनइंस्टॉल करेंगे। अब उसके बाद में हमें वापस अपने ऐप को इंस्टॉल करना है और फिर लॉगिन करना है। अब दोस्तों आपकी वेब पेज नॉट फाउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो गई है।